मैं शपथ लेता हूँ कि विद्यार्थी मेरा धर्म है। मानवता की सेवा करना मेरा परम लक्ष्य है। राष्ट्र की उन्नति में मैं सदा तत्पर रहूँगा। अपने कर्तव्य मार्ग पर आगे बढ़ते हुए एक स्वच्छ, सुंदर तथा भ्रष्टाचार मुक्त मैं भारत का निर्माण करूँगा। जय हिंद।
तो हम लोग जो है Modern History में Crips Mission पढ़ चुके थे, क्रिप्स प्रस्ताव पढ़ चुके थे। अब आज हमारा क्या टॉपिक है, क्या मैंने दिया था उसमें PDF में क्या था? हाँ, भारत छोड़ो आंदोलन। आज हमारा टॉपिक है भारत छोड़ो आंदोलन, Quit India Movement भी कहते हैं इसको, अगस्त आंदोलन भी कहते हैं, अगस्त क्रांति। भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति भी कहते हैं, ठीक है। अगस्त, इसमें ज़्यादातर घटनाएं सब अगस्त माह में हुई थी, इसलिए इसको अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, ठीक। तो ये ध्यान रखना। तो भारत छोड़ो आंदोलन जो है, इस कारण देखो, हर चीज़ का इतिहास में जो भी घटनाएं घटित होती हैं उसके पीछे कारण होता है, कोई ना कोई कारण, किसी न कोई भी घटना होगी तो उसके पीछे कारण तो होगा ही। और कारण दो तरीके से हो सकते हैं, एक तो तात्कालिक कारण हो सकता है और एक पुराने दीर्घकालिक कारण हो सकते हैं। तो तात्कालिक कारण में अभी इसके पहले कौन सी घटना हुई थी भारत में, कौन आया था, कौन सा प्रस्ताव आया था? क्रिप्स प्रस्ताव आया था। कौन सा प्रस्ताव आया था? क्रिप्स। तो क्रिप्स, क्रिप्स प्रस्ताव क्या पास हुआ था, मतलब भारतीयों ने इसको एक्सेप्ट किया था क्या? नहीं किया था, क्योंकि इसमें कुछ ऐसी बातें थी। क्या बात हो गई बेटा, क्यों रो रही
जी आज रो रही है सवेरे।
है,
वो रो रही है छुट्टी हो गई।
क्यों रो रही है,
आज जय ना लग रही है
क्या लग रही?
पढ़ाई में मतलब कमज़ोर है।
अरे नहीं नहीं, कमज़ोर नहीं हो। अरे ऐसे कैसे, ये तो फिर हमारा फिर पढ़ाना यहाँ व्यर्थ हो जाएगा अगर बच्चा ऐसा सोचने लगेगा तो। अरे नहीं, सो पढ़ाई में कमज़ोर नहीं हो, क्या दिक्कत है? <clears throat> ऐसा मत सोचो ना। देखो, हमेशा जो है कभी भी किसी से तुलना उस तरीके से नहीं करना चाहिए। हमेशा सब कोई, सारे लोग बराबर हैं, बस ये मान के चलो, बस कोई थोड़ा सा जल्दी किसी चीज़ को समझ लेता है, किसी को टाइम लगता है। लेकिन मैं अपनी बताऊं तो मैं बहुत औसत स्टूडेंट था अपनी लाइफ में, ठीक है। यहाँ पर तो बच्चे ऐसे भी देख रहा हूँ जो काफ़ी ना मतलब ज्ञान वाले हैं। मैं तो बहुत औसत था, मैं मुझे तो लगता ही नहीं था कि मैं, और परिवार भी, बैकग्राउंड भी अच्छा नहीं था हमारे जो है घर में। तो हमारे पिताजी जो है, जो अनाज कट जाते थे, खेतों में पड़ा रहता था, उसको बीन करके फिर उसको बेच करके फीस भरते थे, हम ऐसे परिवार से। और उसके बाद पढ़ाई में भी अच्छे नहीं थे, बहुत अच्छे नहीं थे। लेकिन बस ये है कि मतलब एक उम्र के बाद फिर समझ आ जाती है बच्चों के अंदर, तो उसमें फिर आदमी कर ले जाते हैं। नहीं तो इंटर तक हम कुछ नहीं गए थे, हम तो मतलब चौवन परसेंट हाई स्कूल में था, चौवन, हाँ अट्ठावन परसेंट इंटर में था। बहुत अच्छे परसेंटेज थोड़े नहीं थे, लेकिन ऐसे नहीं निराश होते हैं बेटा जीवन में जो है। ऐसे निराश हो जाओगे तो फिर क्या करोगे? ऐसे कभी नहीं किसी से कंपेरिजन करो कि हम जो है, मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा है जो हमारे कॉलेज में ही जहाँ मैं पढ़ता था इंटर में टॉप करते थे, इसमें ट्यूशन पढ़ाकर गुजारा कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे कभी नहीं तुलना किया जाता है। बढ़िया टॉपर थे और ट्यूशन पढ़ानी पड़ती है, तब उनकी रोजी रोटी चल रही है, और ट्यूशन में कितना मिलता है, तो उन्होंने इतना ज़्यादा ट्यूशन पढ़ा रखा है कि दिन भर व्यस्त रहते हैं। जब दस बीस को पढ़ाओगे तभी तो खाने भर का दस हज़ार पंद्रह कमा सकते हो। तो ऐसा कुछ नहीं है, इसलिए कभी निराश नहीं हो, कभी हताश नहीं हो। जीवन में ये सब तो आता जाता लगा रहता है कि कभी कहीं जीतोगे कभी हारोगे, ठीक है। इसलिए अगर टेस्ट में नंबर कम आते हैं या किसी कंपटीशन में सही नहीं कर पाते हो तो कभी भी निराश नहीं होना है। ये तुम्हारा आखिरी वो नहीं कि बस यहीं पर तुम्हारा जो है टेस्ट में नंबर कम आ गए या किसी कंपटीशन में नहीं आ पाए तो बस ये आखिरी जो है चरण है। तुम्हें तो लक्ष्य तो तुम्हारा बड़ा है ना, आगे जाना है, तो वहाँ जाने के लिए जो है छोटे छोटे स्टेप पे चलना पड़ेगा धीरे धीरे। अब स्टेप पे बच्चा चढ़ता है, किसी सीढ़ी पे जाता है, गिरता है, लुढ़कता है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो ज़्यादा चंचल होते हैं, चढ़ के भाग जाते हैं। तो जो तेज़ी से चढ़ता है वो गिरता भी है, जो धीरे धीरे स्टेप पे चलता है, स्टेप बाय स्टेप चलता है, वो उसके पैर मजबूत होते चलते हैं। इसलिए पैर अपने मजबूत करते चलो। अभी क्या कमी है ये चीज़ देखो, किस सब्जेक्ट में वीक हो तो उस सब्जेक्ट पे ध्यान दो, बाकी भावुक होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इसलिए चीज़ें ध्यान रखो। तो हम इतिहास पढ़ रहे थे, पढ़ो तो जो है यहाँ पर क्रिप्स प्रस्ताव आया था और क्रिप्स प्रस्ताव जो है भारत में एक्सेप्ट नहीं हुआ था। तो क्रिप्स प्रस्ताव वैसे इसकी स्थापना कब होती है? 11 मार्च 1942 को, ये तिथि याद होनी चाहिए। और भारत कब आता है क्रिप्स प्रस्ताव? तेईस मार्च, तेईस मार्च को आ जाता है। 27 मार्च को तो गांधी जी से इसके सदस्य मुलाकात करते हैं, ठीक। लेकिन इस प्रस्ताव को भारतीयों ने एक्सेप्ट नहीं किया, तो इसे फिर एक महीने बाद ही बैरंग वापस कर दिया। एक महीने बाद अर्थात 11 अप्रैल 1942। और इसी सन की घटना है अगस्त प्रस्ताव, अगस्त क्रांति या भारत छोड़ो आंदोलन, इसी की बात। तो ये तात्कालिक कारण हो गया। क्रिप्स प्रस्ताव कैसा कारण हो गया? तात्कालिक कारण हो गया। तो ये तात्कालिक कारण हो गया। क्रिप्स प्रस्ताव में वही झुंझुने थे जो भारतीयों को समझ में नहीं आ रहा था। और दीर्घकालिक कारण तो कई बन रहे थे पीछे से, बहुत सारे कारण हुए थे भारत में, ठीक। और इसके अलावा जो है विश्व युद्ध चल रहा था। कौन सा विश्व युद्ध चल रहा था उसमें? दूसरा विश्व युद्ध चल रहा था। तो विश्व युद्ध सेकंड चल रहा था। तो सेकंड विश्व युद्ध में जो है इस समय जो इंग्लैंड की स्थिति थी बहुत ख़राब हो गई थी। इंग्लैंड जो है उसको धो धो कर जापानी मार रहे थे। जापानी जो थे इंग्लैंड को खूब धो धो करके मार रहे थे। तो इसलिए जो है इसकी स्थिति बहुत ख़राब हो गई थी इंग्लैंड की।
और तो इसलिए जो है भारत में भारतीयों को भी लगा कि जो है अब ये समय ऐसा आ गया है कि हमको जो है एक बड़ी क्रांति करनी पड़ेगी, क्योंकि जो जापानी थे वो भारत की तरफ बढ़ते चले आ रहे थे। जापानी जो है वो भारत की तरफ बढ़ते, हम नक्शे देखते हैं विश्व के नक्शे पे तो देखते हैं जापान कहाँ तक पहुँच गया था द्वितीय विश्व युद्ध में। देखो <clears throat> ये तो हमारा हो गया आपका उत्तरी अमेरिका और जो है ये ऑस्ट्रेलिया, ठीक। देखो जापानी जो है यहाँ से ये बढ़ते बढ़ते ये जो है दक्षिण पूर्व एशिया की तरफ आ गए थे, इंडोनेशिया, मलेशिया यहाँ तक आ गए थे। और यहाँ सब अंग्रेज़ों की क्या थी, चौकियाँ थी, बस्तियाँ थी, अंग्रेज़ों की जो है जो सैनिक छावनियाँ थी, उनको सबको यहाँ से पीट पीट करके भगा दिया था। अब भारत में प्रवेश करने की बारी थी, तो यहाँ पर अंग्रेज जो है काफ़ी उस समय परेशान, तभी तो इसकी वजह से Crips Mission आया था। लेकिन भारतीयों को अब यह लगा कि जब एक छोटा सा देश और एक बहुत बड़े साम्राज्यवादी देश को, साम्राज्यवादी देश इंग्लैंड, पूरी दुनिया में जिसका शासन था, जिसको कहा जाता था कि इसका सूर्यास्त नहीं होता है, इसके समय में सूर्यास्त नहीं होता इसके देश में, अर्थात पूरी दुनिया में अगर अमेरिका में रह रहे हैं इधर या इधर जो है आपका एशिया में रह रहे हैं तो सूर्य कहीं ना कहीं तो सूर्य दिखेगा चौबीस घंटे में। जैसे अभी भारत में सूर्य दिख रहा है तो अमेरिका में रात होगी, ठीक है, लेकिन जब अमेरिका में रात होगी तो मतलब अमेरिका में जब दिन होगी तो हमारे यहाँ रात होगी। तो कहीं भी रहेंगे उनके लिए, तो इसलिए कहा गया है कि अंग्रेज़ों के समय में सूर्यास्त उनके मतलब धरती पर, अर्थात उनकी धरती पूरी जगह फैले हुए थे, तो कभी सूर्यास्त नहीं होता था। तो ऐसा साम्राज्यवादी देश वो जो है एक पिद्दी से देश से पिट रहा था। तो भारतीयों को लगा कि जब वो छोटा होकर पीट रहा है तो हम भी पीट सकते हैं, तो ये मौका अच्छा है, अब इसी में छेड़ दो, भारत छोड़ो आंदोलन। तो इस ये सब कुछ परिस्थितियाँ बनी और द्वितीय विश्व युद्ध में जो है आर्थिक रूप से भारत बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुका था। भारत में जो है खाद्यान्न की कमी हो गई थी, ठीक है, और इसके अलावा जो है बेरोज़गारी, बहुत सारे सैनिक जो थे उनके साथ भेदभाव किया जाता था। भारतीय सैनिक युद्ध में झोंक तो दिए गए थे लेकिन उनके साथ भेदभाव किया जाता था। भारत जो अंग्रेज सैनिक घायल होते थे उनके लिए अलग ट्रीटमेंट होता था। भारतीय सैनिकों को छोड़ दिया, मरे पिटे उनको वैसे दे, दे दिया, पेन किलर खिला दिया, जाओ जी जिंदा रहो, तो बहुत भेदभाव हुआ था। इसलिए भारतीयों ने अभी सोचा भारत छोड़ो आंदोलन छेड़ने का समय आ गया। तो ये कहानी कहाँ से बनती है हम लोग देखते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन जो था इसकी शुरुआत होती है आपकी वर्धा प्रस्ताव से। कहाँ से? वर्धा प्रस्ताव। महाराष्ट्र में एक स्थान है वर्धा। अब वर्धा में जो है गांधी जी की ये संकल्पना थी। गांधी जी ने जो है सबसे पहले भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में सोचा था। किसने सोचा था? गांधी जी ने, ठीक है। तो गांधी जी ने वर्धा में चौदह जुलाई को एक मीटिंग की। कहाँ पर? महाराष्ट्र में एक स्थान है वर्धा। वर्धा में चौदह जुलाई उन्नीस सौ बयालीस को एक मीटिंग की, ठीक। इसमें कांग्रेस से कहा गांधी जी ने कि जो है अब एक समय ऐसा आ गया है हम लोगों को जो है अंग्रेज़ों को भारत से भगाने के बारे में सोचना चाहिए। कहाँ पर? वर्धा में, 14 जुलाई 1942 को। ठीक, तो गांधी जी की बात को कांग्रेसी नहीं तवज्जो दे रहे थे। जो कांग्रेसी थे, कांग्रेस के लीडर कह रहे थे नहीं अभी ये समय नहीं आया है कि हम लोग भारत से अंग्रेज़ों को भगाएं पूरी तरीके से। तो गांधी जी कहें अगर हमारा साथ नहीं दोगे तो मैं भारत की रेत से, भारत की बालू से, रेत से कांग्रेस से बहुत बड़ा संगठन खड़ा कर दूंगा। तो यहाँ से प्रश्न आता है कि ये कोटेशन गांधी जी का कि भारत के रेत से, भारत के बालू से कांग्रेस से भी बड़ा जो है संगठन खड़ा कर दूंगा, किसने कहा और कब कहा? तो गांधी जी ने कहा था, और कब कहा? वर्धा, वर्धा, वर्धा प्रस्ताव में या वर्धा जो है, जो है मीटिंग में कांग्रेस के लिए कहा था। किसके लिए कहा था? कांग्रेस के लिए कहा था, क्योंकि कांग्रेस इनके साथ अब कह रही थी हम अभी आंदोलन करने की आवश्यकता नहीं, भारत छोड़ो आंदोलन अभी कैसे कर दें भाई। तो फिर जब इन, जब ये कहें कि इस बात, ऐसी बात कहें तो कांग्रेसी परेशान हो गए कि गांधी जी तो कहीं ऐसा ना हो कि जो है वास्तव में ये कांग्रेस को छोड़ करके और एक नया कांग्रेस बना लें। तो फिर कहें ठीक है जो तुम कह रहे हो वही मानेंगे। तो वर्धा प्रस्ताव ये था। ठीक, उसके बाद में सारी घटनाएं जो है आपको अगस्त में देखने को मिलेंगी, अगस्त में देखने को मिलेंगी। इसके बाद होता है 1 अगस्त का दिन आता है। अब यहाँ ये तैयार हो गया कि चलो हम लोग एक मूवमेंट शुरू करेंगे, Quit India Movement, ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन शुरू करेंगे। तो इसके लिए ताना बाना बुनना था, दिखाना था सबको, ठीक है, भारतीयों को भी दिखाना था कि हम लोग एक हैं। तो एक होने के लिए क्या होगा, या तो मेले में मिलो, ठीक है, या किसी त्यौहार में मिलो। हम लोग होली वगैरह में, दशहरा, दीपावली वगैरह में क्यों घर घर जाते हैं, मिलते हैं, ये शो करने ना कि हमें, हमारे अंदर एकता है। और ऐसे ही जो है त्यौहार शुरू किया था महाराष्ट्र में किसने, गणेश उत्सव वगैरह तिलक जी ने शुरू किया था, बाल गंगाधर तिलक जी ने, कि जो है सब लोग एक प्लेटफॉर्म पे आएंगे जिससे अंग्रेज़ों को लगेगा कि भारतीय एक हो रहे हैं। तो इसीलिए, और इनकी मृत्यु तिलक की कब हुई थी? 1 अगस्त 1920 को। तो 1 अगस्त 1922 को तिलक दिवस मनाया गया। क्या मनाया गया? तिलक दिवस। कब मनाया गया? 1 अगस्त 1922 को। कि अब हम लोग जो 1942 में, 1920 में तो उनकी डेथ हुई थी एक अगस्त, लेकिन 1 अगस्त 1942 को क्या मनाया गया? तिलक दिवस मनाया गया। क्या मनाया गया? तिलक दिवस। ठीक है, तो ये याद रखना, तिलक दिवस मनाया गया कब? 1 अगस्त 1942 को तिलक दिवस मनाया गया। इसके बाद में जो है कांग्रेस की मीटिंग होती है, और ये मनाया कहाँ गया था? इलाहाबाद में। ये भी ध्यान रखना, तिलक दिवस कहाँ मनाया गया? इलाहाबाद में। सभी कांग्रेसी और भारतीय लोग कहाँ इकट्ठे होते हैं तिलक दिवस मनाने के लिए, कि जो है सब लोग यूनाइट हो रहे हैं, एक हो रहे हैं। फिर इसके बाद में जो है <clears throat> Congress की एक मीटिंग होती है, बैठक होती है बम्बई में। कहाँ पर होती है? बम्बई में। और बम्बई में भी एक स्थान है ग्वालिया टैंक स्थान। कौन सा स्थान है? ग्वालिया टैंक स्थान, मैदान है ग्वालिया टैंक का, ठीक है। तो ग्वालिया टैंक मुंबई में सात तारीख को, सात अगस्त को कांग्रेसी जो है सम्मेलन करते हैं, कांग्रेस का सम्मेलन होता है, अधिवेशन होता है। और अगर इस समय अधिवेशन होगा तो अध्यक्ष कौन होगा कांग्रेस का, किसी कोई बता सकता है? इस समय अधिवेशन होगा तो अध्यक्ष कौन होगा? एक व्यक्ति ऐसे थे जो सबसे सबसे लंबे समय तक अध्यक्ष रहे हैं, कौन रहे हैं? आज़ाद जी, अबुल कलाम आज़ाद। तो अबुल कलाम आज़ाद मैंने बताया था 1940 से लेकर के 1945 तक कांग्रेस के क्या थे? अध्यक्ष थे। 1945 तक अध्यक्ष थे। और घटना कब की है? 1942 की। तो 1942 में ग्वालियर टैंक मैदान में, मुंबई के ग्वालियर टैंक मैदान में कांग्रेस की जो है मीटिंग होती है, अधिवेशन होता है, तो उसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? अबुल कलाम आज़ाद। अब्दुल कलाम नहीं, अबुल कलाम आज़ाद, ठीक, अबुल कलाम आज़ाद। तो इनकी अध्यक्षता में मीटिंग होती। अब यहाँ पर जो गांधी जी ने प्रस्ताव रखा था, भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव बनाया था, किसने बनाया था? गांधी जी ने। भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किसने तैयार किया? गांधी जी ने। तो याद रखना, तो गांधी जी ने प्रस्ताव तैयार किया था, प्रस्ताव को तैयार किया था। देखो सब लोगों के हाथ में कलम कॉपी होना चाहिए, जो पॉइंट्स मैं बोलता हूँ उसको लिखते रहना चाहिए, ठीक है, जिससे कि ब्रेन चौकन्ना रहता है, दिमाग उससे चौकन्ना रहता है जब पेन भी साथ में चलता है। तो गांधी जी ने जो ये प्रस्ताव बनाया था, प्रस्ताव तैयार किया था कि कुछ बातें होंगी, क्या-क्या बातें होंगी वो भी समझ लेते हैं। तो प्रस्ताव की जो बातें थी वो ये थी कि जो अभी तक तो ये था कि हम लोग असहयोग आंदोलन कर रहे थे, सब कुछ मिला जुला सविनय अवज्ञा आंदोलन, सब में असहयोग, असहयोग की बात होती थी ना। तो गांधी जी ने कहा यहाँ पर हमको जो सरकारी नौकरी करने वाले हैं वो सरकारी नौकरी नहीं छोड़ेंगे, ये इसकी सबसे बड़ी विशेषता थी। तो भारत छोड़ो आंदोलन की सबसे बड़ी विशेषता की क्या थी कि सरकारी नौकरी करने वाले नौकरी छोड़ेंगे नहीं। इसके पहले देख चुके थे नौकरी जो छोड़ रहे थे तो उनके लिए आर्थिक तंगी आ जाती थी, दिक्कत होती थी, फिर बाद में दोबारा रिक्रूटमेंट में दिक्कत आती थी। तो ये भारत छोड़ो आंदोलन जो चला था ये गांधी जी का सबसे आखिरी, सबसे महा आंदोलन था, एक ये भी समझ लो। भारत का भी सबसे आखिरी मूवमेंट था, सबसे बड़ा आंदोलन अगर कोई हुआ है स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान तो सबसे बड़ा और सबसे आखिरी कौन सा हुआ है? भारत छोड़ो आंदोलन। ये सबसे आखिरी और महान आंदोलन था। तो ये गांधी जी का भी सबसे आखिरी आंदोलन था। तो इस आंदोलन का जो प्रस्ताव तैयार किया था भारत छोड़ो आंदोलन का, किसने तैयार किया था? गांधी जी ने स्वयं तैयार किया था। और उसमें तीन चार बातें कही थी। पहली बात तो ये कही थी कि कोई भी भारतीय जो सरकारी सेवा कर रहा है, और सरकार किसकी थी? अंग्रेजों की। तो जो अंग्रेजी सेवा में है वो कोई भी सरकारी नौकरी छोड़ेंगे नहीं, बिना छोड़े। लेकिन अब छोड़ेंगे नहीं, जब सरकार की खाएंगे तो सरकार की बजाएंगे, जिसकी नमक खाएंगे उसी तो। तो गांधी जी ने कहा इसका एक काट ये है कि आप कांग्रेस के समक्ष निष्ठा व्यक्त करें, बस आकर के आप कांग्रेस की निष्ठा के प्रति क्या करें, शपथ ले लें कि हम जो है कांग्रेस के पक्ष में हैं और भारत छोड़ो आंदोलन में सहयोग कर रहे हैं, बस नौकरी नहीं छोड़ेंगे। तो ये इसका कार्ड बताया। तो इन्होंने कहा कि कोई भी त्यागपत्र नहीं देगा, नौकरियों से त्यागपत्र नहीं देगा। और जो स्टूडेंट हैं, विद्यार्थियों के लिए कहा कि जो विद्यार्थीगण हैं विद्यार्थीगण कॉलेज नहीं छोड़ें। अगर कॉलेज छोड़ते हैं विद्यार्थी, ऐसे विद्यार्थी जो कॉलेज छोड़ना चाहते हैं तो वो अपने मतलब निर्णय पर अडिग रहें कि जब तक भारत आज़ाद नहीं हो जाता है तब तक जो है हम लोग अडिग रहेंगे और विद्यालय नहीं जाएंगे, तभी विद्यालय आप छोड़िए। जैसे मैं इस जो है GYAPm में कह दूं कि GYAPm में वही पढ़ेगा जो अडिग रहे, जब तक हमारी क्लासेज चलें रेगुलर, जब तक नौकरी नहीं लग जाती है तब तक पढ़ोगे, नहीं तो तो फिर बहुत लोग भाग जाएंगे, जो कहेंगे अरे हमें नौकरी तो लगेगी नहीं, क्या पढ़ें, ठीक। तो जो है, और फ्री कौन लेना चाहता है आजकल? फ्री तो कोई लेना नहीं चाहता है। फ्री में सब सोचते हैं कि जो है क्वालिटी नहीं होगी, लेकिन तुमको तो दिख रहा है क्वालिटी है कि नहीं है, तो इसलिए जो है फ्री लेना नहीं चाहते। लेकिन जिनके जिनके दिमाग में बातें आ गई उनको बहुत कुछ मिलने वाला है आने वाले समय में, मुझे पता है, ठीक है। जितना मैं नहीं जानता उससे भी ज़्यादा मिलने वाला है तुम लोगों को भविष्य में। मुझे भी नहीं पता है क्या होने वाला है, लेकिन होगा, इसी प्लेटफॉर्म पे होगा तुम लोगों के लिए, ठीक। तो त्यागपत्र की बात की और विद्यार्थी विद्यार्थियों के लिए कहा गया कि जो है विद्यार्थी कॉलेज नहीं छोड़ें, और अगर कॉलेज छोड़ रहे हैं तो अपनी बात पर अडिग रहें, जब तक भारत आज़ाद नहीं हो, हो जाता है तब तक जो है कॉलेज ज्वाइन ना करें, ठीक। और इसके अलावा जो राजे रजवाड़े थे, जो राजा वगैरह थे, राजा रजवाड़ा जो थे, राजे रजवाड़ों के लिए सारे स्केच खराब हो गए हमारे, दूसरा लाना पड़े। तो राजे रजवाड़े के लिए क्या कहा कि राजे रजवाड़े जो है वो जो भारत जो जनता है, उनके राज्य की जो जनता है उनके प्रति निष्ठा व्यक्त करें। राजा पहले क्या करते थे, हम तो भैया राजा आदमी है, तुम हमारे जनता हो, तुम्हारा शोषण करेंगे, तो ऐसा नहीं करना है। वो अपनी निष्ठा ऐसे व्यक्त करें कि जो उनकी जनता है उनकी जनता के प्रति निष्ठा व्यक्त करें कि हमारे ये राष्ट्र की जनता है, तो वो राजा रजवाड़ा ये करके जो है आंदोलन में भाग ले सकते थे, ठीक। और इसके अलावा इसके अलावा जो सैनिक थे, भारत के व्यक्ति ही तो सेना में ज़्यादा थे, किसमें, अंग्रेजों की सेना में कौन थे, भारतीय ज़्यादा थे। तो सैनिकों के लिए कहा गया कि सैनिक लोग जब भारतीयों पर गोली चलाने का आदेश दे अंग्रेज अधिकारी, तो भारतीयों पर गोली चलाने से इनकार करो, मना करो। लेकिन जब अधिकारी का आदेश नहीं मानोगे, इनकार करोगे, तो विद्रोह होगा एक तरीके का ना, कंपनी के खिलाफ विद्रोह होगा। तो ये भी बात कही गई कि जो है आ, गोली नहीं। तो ये चार पांच बातें किसमें रखी गई थी, भारत छोड़ो आंदोलन के प्रस्ताव में रखी गई थी। किसने रखा था? गांधी जी ने ये लिखा था। लेकिन प्रस्ताव प्रस्तुत किसने किया था? जो सम्मेलन हो रहा था कहाँ, ग्वालियर टैंक मुंबई में, कब हो रहा था? सात अगस्त और आठ अगस्त। सात अगस्त को तो प्रस्ताव रखा गया, प्रस्ताव को प्रस्तुत किया गया। तो प्रस्ताव बनाया था गांधी जी ने और प्रस्तुत किया था जवाहरलाल नेहरू ने। प्रस्तुत किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू जी ने। तो प्रस्तुत किया था जे एल नेहरू जी ने, ठीक। तो ये भी प्रश्न कभी कभी बन जाता है कि गांधी जी का भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्तुत किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू जी ने। और कहाँ प्रस्तुत किया था? मुंबई के ग्वालियर टैंक मैदान में, ठीक। अब प्रस्तुत किया तो इसका समर्थन भी तो कोई करने वाला हो। बात जब कोई समर्थन करेगा, उसके पक्ष में कोई पहले बोलेगा तो उसका नाम लिया जाएगा, ठीक है। तो उसके पक्ष में सबसे पहले किसने समर्थन किया था? सरदार पटेल ने, सरदार पटेल ने, ठीक। बाद में तो सभी समर्थन करेंगे, लेकिन सबसे पहले उसने कहा हाँ ये मैं तुम्हारी बात पे सहमत हूँ, तो सबसे पहले किसने कहा था?
सरदार पटेल जी ने कहा था। तो ये तीन बातें यहाँ से याद रखना है कि भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किसने तैयार किया था? गांधी जी ने। और प्रस्ताव को प्रस्तुत किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू जी ने। और प्रस्ताव पर सबसे पहले सहमत किसने दी थी? सरदार पटेल ने। तो ये बात हो गई। लेकिन जो है इसको पारित किया गया आठ अगस्त को। इसको कब पारित किया गया? आठ। तो ये डेट याद रखना, आठ अगस्त को ये पारित हो जाता है। आठ अगस्त को ये प्रस्ताव क्या हो जाता है? पारित हो जाता है। तो सात आठ अगस्त दो तारीख याद रखना है, लेकिन मोस्टली आठ अगस्त ही ध्यान रखना, क्योंकि आठ अगस्त को ये अस्तित्व में आ जाता है, पारित हो जाता है। अब इस दिन गांधी जी यहाँ भाषण दे रहे थे। गांधी जी यहाँ पर लगभग सत्तर मिनट मिनट तक भाषण दिए। गांधी जी अब अंग्रेजों की करतूत को समझ गए थे, तो अपने जो है आंदोलन में थोड़ा सा परिवर्तन लेकर आए, थोड़ा सा परिवर्तन। लेकिन अभी रास्ता उनका वही था, अहिंसा वाला। लेकिन उन्होंने यहाँ पर सत्तर मिनट के भाषण में ओजस्वी भाषण दिया, जैसे सुभाष चंद्र बोस वगैरह दिया करते थे, ऐसे ओजस्वी भाषण दिया और यहीं पर कहा डू और डाई, करो या मरो। तो यहाँ से भी प्रश्न आता है, करो या मरो, इसका नारा किसने दिया और कब दिया? तो गांधी जी ने दिया था। कब दिया था? अगस्त क्रांति में या भारत छोड़ो आंदोलन। तो ये याद रखना है, भारत छोड़ो आंदोलन में, आंदोलन में दिया था करो या मरो का नारा। तो उसमें प्रश्न पूछेगा ना, करो या मरो का नारा गांधी जी ने कब दिया था? असहयोग आंदोलन में दिया था, या फिर जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन में दिया था, या फिर चंपारण सत्याग्रह में दिया था, या भारत छोड़ो आंदोलन में दिया था? भारत छोड़ो आंदोलन। तो ये चीज़ें याद रखनी चाहिए दिमाग में। ऐसे ही प्रश्न बाद में पूछी जाती है, फिर तुम याद नहीं रह जाता है। तो ये इस तरीके से आप जब बीच बीच में रिवाइज करते रहोगे तो याद रहेंगे। तो सत्तर मिनट का जो भाषण दिया उसमें बहुत सारी बातें कही कि अब समय आ गया है हम लोगों को जो है अंग्रेज़ों के खिलाफ जो है करो या मरो का, जब तक आज़ाद नहीं हो जाता है देश तब तक हम लोगों को लगातार लड़ाई लड़नी है, आंदोलन में भाग लेना है, बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेना है। अब लेकिन रास्ता वही होना चाहिए जो हम बताते आ रहे हैं, कौन सा? अहिंसा वाला, अहिंसा वाला ही रास्ता होना चाहिए। तो जब वो बोल रहे थे सत्तर मिनट के भाषण में, तो पट्टाभि सीतारमैया एक कांग्रेस के नेता थे, पट्टाभि सीतारमैया ने उनको बताया, उन्होंने अपने जो है बाद में बातें लिखी, तो उन्होंने कहा कि गांधी जी जब बोल रहे थे तो ऐसा लग रहा था कि पैगंबर की आत्मा आ गई है उनके अंदर। किसकी आत्मा आ गई है? पैगंबर की आत्मा आ गई है। और जो है पैगंबर और देवदूत की आत्मा आकर के लग रहा है जैसे कोई देवदूत ही बोल रहा है इस बातों को। इतनी ओजस्वीपूर्ण बातें सत्तर मिनट तक कही, तो जनता के अंदर आक्रोश आ गया, पूरा तैयार कि हाँ अब करो या मरो, अब आर और पार की लड़ाई होगी। तो इसको आर और पार की लड़ाई भी कहते हैं, आर और पार की लड़ाई होगी क्योंकि हमने बहुत देख लिया तमाशा अंग्रेजों का, अब जो है आर और पार की लड़ाई होगी। तो इस तरीके से इस आंदोलन के दौरान जो है किसने गांधी जी के भाषण को जो है कहा था कि गांधी जी के अंदर ऐसा लग रहा था जैसे पैगंबर या देवदूत की आत्मा आ गई है। तो किसने कहा था? पट्टाभि सीतारमैया ने। किसने कहा था? पट्टा, पट्टाभि, पट्टाभि सीतारमैया, ठीक है, तो ये याद रखना, पट्टाभी सीतारमैया ने इस बात को कहा था। तो ये तो बात हो गई भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव और सब कुछ तैयार हो गया। ठीक, अब इसके अलावा अंग्रेज़ों को भाई गुप्तचर तो होते ही हैं, सारी सूचना अंग्रेज़ों को पता चल गई। अंग्रेज़ों ने 8 अगस्त को ही मीटिंग करके एक बैठक बना ली। और उस समय वायसराय कौन था भारत में? वायसराय कौन था इस समय? लिन, लिन लिथगो वायसराय था, लिन लिथगो। तो वायसराय लिन लिथगो था, ठीक है। तो लिन लिथगो जो है अब लेकिन और वहाँ पर जो है चर्चिल प्रधानमंत्री था। चर्चिल क्या था? प्रधानमंत्री, जिसने गांधी जी को क्या कहा था? अर्ध नंगा फकीर, गर्ध नग्न फकीर था। और इससे पंगा हो ही चुका था एक बार वहाँ लंदन में गांधी जी का। पंगा ऐसे हुआ था कि गांधी जी जब वहाँ से भाग चल दिए, अपना कहे भैया हम तुम्हारे उसमें जो है जो बातें हुई हैं मीटिंग में, गोलमेज सम्मेलन, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, वो हम नहीं मानते हैं कुछ भी, चल दिए और ये रोकते रहे चर्चिल, अरे रुको रुको रुको, नहीं हमारे जहाज़ खड़ा, हम जा रहे हैं। तो ये गांधी जी को ऐसे समझते थे, तो ये समझ गए थे गांधी जी बहुत बड़े हट्टी आदमी हैं। तो इन्होंने वायसराय को कहा लेने दो कि वो बुढ़ा जो दिख रहा है ना, वो बुढ़ा नहीं, बहुत बदमाश आदमी है, तो इसलिए बहुत सोच समझ करके भारत छोड़ो आंदोलन छोड़ने जा रहा है जो है गांधी, और जो है कहीं ऐसा ना हो दिक्कत हो जाए हमारे लिए। तो लिनलिथगो इधर मीटिंग करता है जो है कहाँ पर, भारत में बैठ करके अपने जो है दिल्ली में मीटिंग करता है कि जैसे ही 9 अगस्त को सुबह भोर में ही, और ये रात में मीटिंग करते हैं, 8 अगस्त की मध्यरात्रि में बैठ करके, देख लो 8 अगस्त की मध्यरात्रि में बैठ करके लिनलिथगो जो है आ, सरकार के साथ मंत्रणा करता है, मीटिंग करता है कि जैसे ही 9 अगस्त को भोर में ही आंदोलनकारी सड़क पर उतरे आंदोलन करने के लिए, वैसे ही क्या कर लें हम, गिरफ्तार कर लें सभी आंदोलनकारियों को, न रहेंगे बांस न बजेगी बांसुरी। तो जीरो आवर कहा गया, इसको क्या कहा गया, जीरो आवर। जीरो आवर किस में, यानी जीरो आवर किससे संबंधित है? जीरो आवर का मतलब जीरो बजे, क्योंकि मध्यरात्रि में क्या कर रहे हैं, मंत्रणा कर रहे हैं, बैठक कर रहे हैं। और मध्यरात्रि को क्या कहते हैं, बारह बजे की रात्रि के बाद दूसरा प्रहर लग जाएगा, तो उसके बीच का समय क्या कहलाता है, जीरो आवर। जब कुछ नहीं बज रहा हो, उसके पहले बजा, उसके बाद में बजा, बीच में एक सेकंड ऐसा आएगा जो कुछ नहीं बजेगा, तो इसलिए क्या कहता है, जीरो आवर। तो इस जीरो आवर को की घटना कहा जाता है किसकी, जो गिरफ्तारी की गई किसकी, कांग्रेस कार्यकर्ताओं की। तो सभी बड़े नेता सुबह ही धर लिए गए, कब, 9 अगस्त को। तो 9 अगस्त को क्या कहा, जीरो, जीरो आवर की घटना कहा जाता है। 9 अगस्त 1942 का दिन था और 9 अगस्त 1942 के दिन को जीरो आवर में ही सभी कांग्रेसी को गिरफ्तार कर लिया गया। और लेकिन विश्व युद्ध भी चल रहा था, तो विश्व युद्ध चल रहा था इसलिए अभी ये मामला जो है ज़्यादा संजीदगा ना बने, ज़्यादा मतलब विश्व के सामने वो ना आए, क्योंकि उधर अमेरिका तो ये कह रहा है, अमेरिका और जो है चर्चिल मिल करके दोनों मीटिंग कर रहे हैं कि जो है मतलब हम लोग उपनिवेशवाद के खिलाफ, साम्राज्यवाद के खिलाफ जो है जर्मनी को, जापान को रोक रहे हैं विश्व युद्ध में, क्योंकि जापान भी साम्राज्यवाद, जापान भी बढ़ रहा था, अपना साम्राज्य का विस्तार कर रहा था, उधर जर्मनी पोलैंड पे आक्रमण कर दिया था, तो इसके खिलाफ ही ये दोनों उतरे थे। और दूसरी तरफ इधर जो है अंग्रेज, हाँ अंग्रेज भारत को साम्राज्य बनाया ही था, तो इसलिए ये बात मतलब फैले ना कि जो है यहाँ कोई आंदोलन शुरू हुआ है और लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है, तो इनको क्या किया गया, नज़रबंद किया गया। देखो गिरफ्तार करके जेल में डालना वो अलग बात है, और इनको नज़रबंद कर दिया गया। तत्कालिक समय में क्या किया गया, नज़रबंद। जैसे गांधी जी को नज़रबंद किया गया कहाँ, आगा खां पैलेस में। गांधी जी का सबसे प्रिय जो जेल था कौन सा था? अरे सबसे प्रिय जेल कौन सा जेल था? नर है यरवदा जेल, पुणे का, पुणे का यरवदा जेल जो है गांधी जी का सबसे प्रिय जेल था। इसी को क्या कहा है, मंदिर कहा है, इसी को मंदिर कहा है, क्योंकि ज़्यादातर समय कहाँ है, यरवदा जेल में। लेकिन भारत छोड़ो आंदोलन में गांधी जी को कहाँ रखा जाता है, आगा खां पैलेस में। कहाँ रखा जाता है, पुणे के ही आगा खां पैलेस में रखा जाता है। तो ये भी याद रखना, आगा खां पैलेस में। तो गांधी जी को आगा खां पैलेस में कब रखा गया, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। 9 अगस्त को इनकी गिरफ्तारी हो जाती है। कब, 9 अगस्त 1942 को। और कहाँ बंद कर दिया जाता है, आगा खां पैलेस। ये पैलेस था भैया, महल था, तो कोई कहेगा नहीं जेल में बंद किया गया है, नज़रबंद कर दिया गया। चारों तरफ तो इनके सिपाही पैलेस की सुरक्षा करने के लिए तो अंग्रेज सिपाही होंगे, और अंदर सबको ठूंस दिया गया। किसको ठूंसा गया, तो गांधी जी को ठूंसा गया इसमें। तो गांधी जी को इसमें डाल दिया गया। अब गांधी जी हैं तो अकेले तो जाएंगे नहीं, उनकी पत्नी भी जाएगी। तो बा कस्तूरबा जी को भी इसी में डाल दिया गया। किसको, कस्तूरबा जी को। तो गांधी जी के साथ कस्तूरबा जी भी गई, ठीक। तो गांधी जी के साथ कस्तूरबा जी, और इनके साथ में जो है आ, इनके जो है सचिव थे देसाई जी, महादेव देसाई, ठीक है। इनके एक सचिव थे जिनका नाम था महादेव देसाई। तो महादेव देसाई को भी इसमें डाल दिया गया, ठीक। और सरोजिनी नायडू जो भारत की पहली भारतीय कांग्रेस अध्यक्षा थी, सरोजिनी नायडू को भी इसी में डाल दिया गया, सरोजिनी नायडू को, ठीक। तो इस तरीके से चार पांच लोगों को यहीं पर ठूंस दिया गया, कहाँ, आगा खां पैलेस में। और इस यहाँ से प्रश्न कभी कभी बनता है कि जो है गांधी जी से उनकी जो है पत्नी कब कहाँ बिछड़ी थी, तो आगा खां पैलेस में। इसी आंदोलन के दौरान कस्तूरबा की यहाँ पर मृत्यु हो जाती है, इसी आगा खां पैलेस में। और महादेव देसाई जो इनके सचिव सचिव थे गांधी जी के, इनकी भी मृत्यु हो जाती है। दोनों की मृत्यु कहाँ होती है, आगा खां पैलेस में। कब होती है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। तो गांधी जी कहते हैं कि हम लोग यहीं रहे हैं, यहीं मृत्यु हुई है हमारी पत्नी की और हमारे सचिव की, तो दोनों की कब्रें भी कहाँ बनाओ, आगा खां पैलेस। तो दोनों की कब्रें कहाँ हैं, कस्तूरबा की और महादेव देसाई की, आगा खां पैलेस में। तो आगा खां पैलेस में इन दोनों की क्या है, जो है कब्रें हैं। तो ये भी प्रश्न कभी कभी आ जाता है। और इसके अलावा उधर राजेंद्र प्रसाद खैनी खा रहे थे पटना में, खैनी बहुत खाते थे, राष्ट्रपति बने थे, भारत के पहले राष्ट्रपति। खैनी ठोका और शुरू कर दिया पटना में। वो दिल्ली गए, वो गए ही नहीं थे दिल्ली उल्ली कहीं आंदोलन करने, पटना में ही शुरू कर दिए थे। कहाँ? पटना में। तो पटना में ही उठा करके उनको पटना में ही बंद कर दिया गया, पटना के ही जेल में डाल दिया गया। और उधर हजारीबाग के जेल में जो है जयप्रकाश नारायण को डाल दिया गया, जेपी नारायण जिसका नाम, तो जयप्रकाश नारायण को हजारीबाग जे, जेल में डाल दिया गया। और जवाहरलाल नेहरू को, सबको पहले जो है इन्हीं सब में रखा गया, अहमदनगर दुर्ग में रखा गया। कहने के लिए, दिखाने के लिए था कि दुर्ग में रखना है, तो कुछ समय के लिए दुर्ग में रखा गया। तो इन लोगों को तो आगा खां पैलेस में रखा गया, बाकी और नेताओं को चूँकि राजेंद्र प्रसाद तो दिल्ली तक गए नहीं थे आंदोलन करने दिल्ली साइड में, तो उनको पटना में ही गिरफ्तार कर लिया गया, तो पटना में ही नज़रबंद कर दिया गया। और बाकी जैसे जवाहरलाल नेहरू और इन सब नेताओं को अहमदनगर दुर्ग में रखा गया, फिर बाद में धीरे धीरे करके इनको सब अलग अलग शिफ्ट शिफ्ट कर दिया गया। तो जवाहरलाल नेहरू को अल्मोड़ा पहुंचा दिया गया। कहाँ पर अल्मोड़ा? उत्तराखंड के अल्मोड़ा में पहुंचा दिया गया, तो वहाँ पहुंचा दिया गया। तो इस तरीके से अलग अलग क्षेत्र में, और अलग अलग इसलिए पहुंचाया जाता था। गांधी जी का तो यहाँ तक प्लान था अफ्रीका भेज देने का, सूडान, कि बुढ़ा दूर चला जाएगा तो कोई दिक्कतें नहीं होगी भारत में। लेकिन जो है वहाँ पहुँचाने की दिक्कत थी कि भारत की जनता कहीं नाराज़ ना हो जाए। तो इस तरीके से अब ये जब गिरफ्तार कर लीजिए और उधर पब्लिक को तो हमने संदेश दे दिया है कि हम कल से क्या शुरू कर रहे हैं, भारत छोड़ो आंदोलन। आज आठ तारीख को, आठ अगस्त को भाषण दे रहे हैं सत्तर मिनट गांधी जी, कह रहे हैं कल से हमको जो है जो है आंदोलन करना है। और चुपके से सवेरे ही जहाँ जो जहाँ था वहीं पकड़ पकड़ के गिरफ्तार कर लिया गया। तो आंदोलन तो चला ही नहीं, शुरू होने से पहले मर गया आंदोलन। तो जो पब्लिक थी, पब्लिक कही अरे हमको तो कल जो है बताया गया आंदोलन के लिए, आज सब कहाँ चले गए छुट्टी पे, पब्लिक नाराज़ बेचारी परेशान। तो उसी में एक जो है उषा मेहता का बड़ा नाम आता है, उषा मेहता, ठीक है। तो उषा मेहता ने जब ये चीज़ देखा कि पब्लिक भड़क गई है कि नेता जो है दगाबाजी कर गए, सारे नेता जो है पता नहीं कहाँ चले गए आंदोलन के नाम पर, आंदोलन कर नहीं है, कर नहीं रहे। तो उषा मेहता मुंबई में एक गुप्त रेडियो, कांग्रेस का रेडियो स्टेशन था, वहाँ से जा कर के अनाउंस करती हैं कि भैया हमारे सारे लीडर गिरफ्तार कर लिए गए हैं जीरो आवर में, सवेरे ही गिरफ्तार कर लिए गए। तब जनता को अरे चलो कोई बात नहीं, तो हमारे नेता गिरफ्तार कर लिए गए तो हम लोग लठिया बजाते हैं। तो सब गांधी जी की अहिंसात्मक आंदोलन सब हिंसा में बदल गई, जहाँ जो मिलता था वहीं पकड़ के चरबरा देते, तोड़ फोड़ देते। तो सबसे पहले जो रेडियो में, गुप्त रेडियो में जो है संचालन किसने किया था भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान? उषा मेहता ने। और उधर जो है कुछ लोग जो नेता भाग गए थे, गिरफ्तार नहीं कर, कर लिए पाए गए थे, उन्होंने गुप्त गुप्त रूप से आंदोलन शुरू कर दिया, गोपनीय आंदोलन चलाना शुरू कर दिया। तो उसमें आपका अच्युत पटवर्धन का नाम आता है। किसका नाम आता है? अच्युत पटवर्धन, ठीक है। और इधर जो है हजारीबाग जेल में जयप्रकाश नारायण थे, तो जयप्रकाश नारायण जेल से ही कूद के भाग निकलते हैं, जेल के बाउंड्री वाल से कूद के भाग जाते हैं, और वो भी आकर के कमान संभालते हैं किसकी, जो है भारत छोड़ो आंदोलन की गुप्त रूप से गोपनीय आंदोलन शुरू कर देते हैं। तो इस तरीके से गोपनीय आंदोलन में कुछ लोग मिलकर के जो है आंदोलन चलाते हैं। तो सारी जनता जो है गुप्त रूप से इस तरीके से आंदोलन चलाती है। बड़े बड़े नेता तो अभी गिरफ्तार करके जेल में डाल दिए गए हैं, इनको तो काफ़ी लंबे समय बाद छोड़ा जाएगा। तो इस तरीके से जो है, और उषा मेहता के साथ साथ, उषा मेहता तो यहाँ से प्रश्न आता है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गुप्त रेडियो पर सबसे पहले, कांग्रेस के रेडियो पर सबसे पहले किसने जो है संदेश दिया था? तो उषा मेहता। लेकिन ये तो पहली थी जिन्होंने दिया था। और रेगुलर रेगुलर संदेश कौन देता था? डेली जनता को संदेश देना है, भेजना है, तो वो काम करते थे राम मनोहर लोहिया जी। राम मनोहर लोहिया जी, ठीक है, जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया। जयप्रकाश नारायण तो आंदोलन में को जेल से भाग करके शामिल हो गए कि जो है जनता हमारी जो है कहीं भड़के ना भटके ना, तो उसके साथ शामिल हो गए। और राम मनोहर लोहिया जो है रेडियो का संचालन किया करते थे। तो प्रश्न यहाँ से भी आता है कि नियमित रेडियो का संचालन कौन करते थे? राम मनोहर लोहिया जी, ठीक। तो इस तरीके से ये आंदोलन जो है इस तरीके से चलता रहा बिना नेताओं के और गुप्त रूप से चलता रहा। अब इसी दौरान जो है जो नेता जेल भेज दिए गए थे उनमें से जो है तो थे ही कुछ नेता, लेकिन बाकी इसके अलावा कुछ जो लोकल लीडर्स थे, भारत के क्षेत्रीय लीडर्स थे, उन्होंने अपनी जो है समानांतर सरकारें बना ली। समानांतर अंग्रेज़ों के साथ में क्या बना ली? सरकार। अंग्रेजी सरकार तो आई है और लोकल सरकारें बलिया में बना ली, इस तरीके से कई स्थानों पे सरकारें बना ली। तो थोड़ा सा ये टॉपिक लंबा है तो हम लोग कल अध्ययन करेंगे बाकी का जो है। तो इस तरीके से भारत में जो है ये भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ और इसको क्या कहा गया? अगस्त क्रांति। तो इसमें जो मुख्य मुख्य घटनाएं हैं, डेट हैं, वो हमें याद रखना है। जैसे वर्धा प्रस्ताव कब आया? चौदह जुलाई 1942 को वर्धा प्रस्ताव जो गांधी जी का था, ठीक। और वर्धा प्रस्ताव में कांग्रेस को कहा गया था गांधी जी द्वारा कि हम लोग कुछ ऐसा मूवमेंट शुरू करें, लेकिन जो आ, जो ये प्रस्ताव ही था, अगस्त प्रस्ताव कह सकते हो या फिर भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव था, इसको अगस्त प्रस्ताव भी कहते हैं क्योंकि अगस्त के महीने में रखा गया था, और भारत छोड़ो आंदोलन भी कहते हैं या अगस्त क्रांति कहते हैं। तो अगस्त क्रांति जो है वो कब शुरू हुई, मतलब कब किस डेट में? सात अगस्त 1942 को ग्वालियर टैंक के मैदान में प्रस्तुत किया गया था। और जो है किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? जवाहरलाल नेहरू द्वारा। प्रस्ताव बनाया तो था गांधी जी ने, लेकिन प्रस्तुत किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू। और 8 अगस्त को पारित हो गया था, 8 अगस्त को पारित हो गया। और इसी जो है सम्मेलन के दौरान ही, और ये सम्मेलन था, ये क्या था? कांग्रेस का अधिवेशन था। और इस कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? अबुल कलाम आज़ाद। तो आज़ाद वगैरह भी इसके पक्ष में नहीं थे कि अभी भारत छोड़ो आंदोलन भारत में छेड़ने की आवश्यकता है। तो इन्होंने इसी दौरान कहा था कि अगर कांग्रेस मेरा साथ नहीं देगी तो मैं भारत की रेत से, भारत के बालू से ही कांग्रेस से बड़ा जो है संगठन खड़ा करके दिखा दूंगा। तो और इसी भाषण के दौरान इन्होंने कहा था डू और डाई, करो या मरो, ठीक। तो इनके भाषण से विभूत मतलब अभिभूत होकर के किसने? पट्टाभी सीतारमैया ने। क्या कहा था कि गांधी जी ऐसा लग रहा है मानो उनके अंदर पैगंबर या फिर देवदूत की आत्मा आकर के बोल रही है। तो ऐसे सत्तर मिनट के भाषण में उन्होंने ऐसी बातें कही। इसके बाद में नौ अगस्त को जीरो आवर में ही सारी मतलब जहाँ जो सो रहा था वहीं जाकर पकड़ पकड़ करके सबको गिरफ्तार कर लिया गया, बंधक बना लिया गया। तो नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को ज़्यादा महत्वपूर्ण लीडर सब गिरफ्तार कर लिए गए, जिसमें आगा खां आगा खां पैलेस और अहमदनगर दुर्ग में इनको नज़रबंद करके रखा गया। जिसमें आगा खां पैलेस में कौन कौन थे? गांधी जी स्वयं थे, उनकी पत्नी थी, महादेव देसाई थी, ठीक है, सरोजिनी नायडू थी, इन सारे नेताओं को नज़रबंद करके रखा गया आगा खां पैलेस जो कि पुणे में है, ठीक। तो ये इस आंदोलन में आगा खां पैलेस में ही रखा गया था गांधी जी को। तो कभी कभी प्रश्न यहाँ से भी पूछ लेता है। बाकी ज़्यादातर जगह कहाँ रहे हैं वो? यरवदा जेल में, इसीलिए यरवदा जेल को, जेल को उन्होंने मंदिर माना है, अपना मंदिर कहा है, ठीक। और जब अल्मोड़ा में जो है किसको भेजा गया? जवाहरलाल नेहरू। अल्मो अल्मोड़ा में एक लंबे समय तक जेल में रहे, तो गांधी जी ने वहाँ एक किताब, वो नेहरू जी ने किताब लिख डाली, डिस्कवरी ऑफ इंडिया, भारत एक खोज। तो यहाँ से भी प्रश्न आता है, भारत एक खोज किसने लिखी? Discovery of India Jawaharlal Nehru ने लिखी। कहाँ पर लिखी थी? जेल में लिखी थी। कौन से जेल में लिखी थी? अल्मोड़ा जेल में लिखी थी, ठीक है, उत्तराखंड के अल्मोड़ा जेल में लिखी थी। तो यहाँ से भी प्रश्न कभी कभी पूछ लिया जाता है। और डिस्कवरी ऑफ इंडिया बहुत अच्छी किताब है, इस पर तो जो है नाटक भी बना है, ठीक है, कभी नेशनल चैनल पे कभी प्रसारित भी होते हैं बीच बीच में। तो इसमें जो है प्राचीन भारत से लेकर के पूरा पूरे भारतीय इतिहास को दिखाया गया है, तो बहुत अच्छी किताब है। तो इस तरीके से जो है ये भारत छोड़ो आंदोलन की कुछ बातें थी। बाकी बा, बाकी बातें हम लोग कल देखेंगे, ठीक है, क्योंकि ये बड़ा टॉपिक है तो अच्छी तरीके से समझ करके पढ़ें। अब ये आखिरी पड़ाव पे है, दो तीन चार क्लास चलेंगे तो खत्म हो जाएगा आधुनिक भारत।